नमस्कार साथियों, स्वागत आपका Teachers Education Corner चैनल पर प्रेणा पोर्टल पर सत्र दोजार बीस किस का विध्याली स्थरीय उभोग प्रमानपत्र भरा जाना है अगर आपने अपने विध्याले का तीनो चर्णो का खादान और धनराशी का MDM डाटा प्रेणा पोर्टल पर भर दिया है तो आपको यह प्रमानपत्र ऑनलाइन ही भरना होगा आज की वीडियो में हम बहुत ही आसान स्टेप्स में पूरी डिटेल के साथ यह प्रमानपत्र भरना सिखेंगे जिससे भरते समय कोई भी गलती ना हो पाए इसलिए वीडियो पूरा देखेगा अगर आप चैनल पर नई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बैल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे ऐसे ही महत्रपूर्ण वीडियो के नोट्रिफिकेशन आपको मिल पाए सबसे पहले आप प्रेणा-UP.in वेबसाइट को ओपन कर लेंगे और Bank Data Upload Option से Teacher Login पर क्लिक करेंगे अब Bank Upload Option सेलेक करके अपने Registered Mobile Number से Login कर लेंगे Login करने के बाद Left Side में Dashboard जहां लिखा है उसी के ठीक नीचे विध्याले सरी उब्भोग प्रमान पत्र है उस पर क्लिक करेंगे अब आपके सामने उब्भोग प्रमान पत्र खुल जाएगा यहाँ पर जो भी जानकारी मांगी गई है उसको आप एक पेपर पर या फोन में Excel फाइल में सेव कर लेंगे जिससे प्रेणा पोटल पर भरते समय असानी से जल्दी डाटा भरा जा सके इस Excel फाइल का लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वहाँ से डाउनलोड करके आप असानी से एडिट कर सकते हैं अब पहले पॉइंट में दिनांग 24-3-2020 को उपलब्द परिवरतल लागत धनाशी लिखनी है इसमें आपके विध्याले की MDM वाली पासबुक में जो धनराशी 24-3-2020 को परिवरतल लागत की 6 हो वह लिख देंगे अगले पॉइंट में दिनांग 24-3-2020 को उपलब्द खाधान जो भी आपके विध्याले में 6 था वह किलोग्राम में लिखना है अगर कुछ भी नहीं था तो आप 0 लिख देंगे थर्ड पॉइंट में विध्य वर्ष 2021 में परिवरतल लागत मद में प्राप धनराशी यह वो राशी है जो आपको 3-4 के लिए मिली है और जितने भी दिन विध्याले खुले प्राइमरी या जूनियर उसकी धनराशी इसमें 1 अपरेल 2020 से 31 माद 2021 तक की धनराशी पासबुक में से देख कर आप लिख देंगे अब इसके बाद विध्याले हितु आवेंटित खाधान इसमें वह सारा राशन आएगा जो आपने कोटेदार से लिया होगा या डिरेक्ट दिलवाया होगा उसके एंट्री आप यहाँ पर कर देंगे कोटेदार के स्टॉक रेजिस्टर में भी आपको यह सारी डिटेल मिल जाएगी इसके बाद फिफ्थ पॉइंट में लॉगडाउन की अवधी में छातरों को फोर सिक्योर्टी एलाउंस विजरन किस्ती थी यहाँ पर तीनों चर्णों के कारे दिवस हैं अपरेल से जून 76 दिन जुलाई से अगस 49 दिन और सितंबर से फरवरी 138 दिन यह प्राइमरी के हैं जूनियर में सितंबर से फरवरी में 124 दिन आएंगे अब यहाँ पर 76 दिन वाले में बच्चों की संख्या में सत्र 2019 बीज के प्राइमरी में कक्षा 5 और जूनियर के कक्षा 8 के बच्चे भी आएंगे क्योंकि वह सभी जुलाई में ही प्रमोट हुए थे अब इन तीनों चर्णों में कितना राशन और धनराशी आपने बाटी है उसकी डेटेल यहाँ पर आप लिख देंगे अगर आप चाहें तो इस डाटा को वेरिफाई करने के लिए प्रेणा पोर्टल पर डैश बोर्ड पर अपलोड एनलेटिक्स में तीनों चर्णों में कितना राशन और धनराशी वित्रित की गई है वह चेक कर सकते हैं इसके बाद विधाले खुलने के उपरांथ MDM Vision की सी थी अब प्रैमरी में विधाले 24 दिन खुला था और जूनियर में 38 दिन उन दिनों में कितने बच्चे आए उनका टोटल आपको यहाँ पर लिखना है धनराशी और खादान आपको कैलकुलेट करने की आवशक्ता नहीं हैं वह अपने आप ही सौफ़ेर भर देगा जब आप फॉर्म भरेंगे अब जब यह सारी डिटेल आप अपने पास बनाकर रख लेंगे तो आप दो मिनट में पूरा उब्भोक प्रमाणपत्र प्रिणा पोटल पर आसानी से भर सकते हैं मैं आपको अब उब्भोक प्रमा धनराशी और खादान गेहूं और चावल दोनों को जोड़कर डाटा भर देते हैं ऐसे ही 49 दिन और 138 दिन का डाटा भी भर देंगे अब विद्याले खुलने के उपरांत विद्रण की सिति में यहां पर जितने भी दिन विद्याले खुला उसमें टोटल बच्चों की लिखा आ जाएगा अब आप सब डिटेल्स चेक करने के बाद सेव के बटन को क्लिक कर देंगे अब आपका डाटा फाइनल सेव हो गया है अगर इसको भरने में कोई भी परशानी आए तो आप कमेंट बॉक्स और टेलिग्राम पर पूछ सकते हैं आज की वीडियो में इतन नहीं अगर आपको वीडियो हेलफुल लगी हो तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बोलें जैहिंद